अगर आपके पास इस तरह से फैब्रिक हो ज़्यादा वर्क वाला तो उस पर ब्लाउज की कटिंग कैसे करें। तो फ्रेंड्स वीडियो को पूरा लास्ट तक देखना जिससे हर एक स्टेप अच्छे से समझ में आए, क्योंकि फ्रेंड्स इस तरह से वर्क वाले ब्लाउज की कटिंग करना व स्टिचिंग करना मुश्किल होता है। तो फ्रेंड्स आइए हमारे साथ हम हर एक स्टेप को सरल करके सिखाएंगे कटिंग व स्टिचिंग। तो इसके साइड में चैन लगाएंगे और इसको हम कप्स वाला ब्लाउज बनाएंगे। तो इस फैब्रिक में से हमें बाजू का फैब्रिक अलग कट कर लेना है और बैक वाले पल्ले को अलग कट कर लेना है। तो देख सकते हो फ्रेंड्स जो हमारा बाजू वाला फैब्रिक है वो बहुत ही कम है। तो फ्रेंड्स इसमें हम जोड़ लगाकर बाजू को निकालेंगे। तो सबसे पहले बाजू वाला फैब्रिक हम कट कर लेंगे। तो गाइस हाफ इंच हमें बढ़ाकर ही कट करना है क्योंकि इसमें हम लाइनिंग अटैच करेंगे तो हमें सिलाई के लिए मार्जिन लेना होगा। इसी तरह हमें दूसरे साइड बाजू को कट कर लेना है और ये हमारा बैक वाला पार्ट्स रहेगा। तो इसमें गला बना हुआ है लेकिन फिर से इसमें गला बहुत छोटा है, हमें गले को डीप बनाना है तो इसको हम डीप में कट करेंगे। तो हमने अस्तर पर ब्लाउज की कटिंग को कर लिया है। अब हम इसका मेजरमेंट दिखा देते हैं। इसके चेस्ट का साइज बयालीस इंच है। हमने फोर से डिवाइड किया तो साढ़े दस इंच पर कटिंग की और दो इंच मार्जिन का लिया। तैयार लेंथ साढ़े तेरह इंच है तो उसको हमने एक इंच बढ़ाकर कट किया है बैक वाले पल्ले को। इस तरह हमने साढ़े चौदह इंच बैक वाले पल्ले को कट किया है। तो गाइस हम इसमें ज़्यादा निचाई नहीं निकाल पाएंगे क्योंकि हमारा जो बैक वाला पार्ट्स है उसमें छपाई है, जितनी छपाई है हम उसी के हिसाब से लाइनिंग को कट करेंगे। और आर्महोल की गोलाई हमने छः इंच पर दी हुई है। तो फ्रेंड्स बैक वाले पल्ले में हम डाट की सिलाई नहीं लगाएंगे क्योंकि हमारे फैब्रिक में बहुत कड़ाई है। तो इस तरह से हमें लगभग एक इंच नाप कर इस तरह से फैब्रिक को कट कर देना है। जितने की हम प्लेट बनाते हैं उतना ही फैब्रिक हमें निकाल देना है। फैब्रिक को निकाल देना है और हम डाट की सिलाई नहीं लगाएंगे। गले की लंबाई का निशान दस इंच पर लगाया, नीचे की चौड़ाई साढ़े तीन इंच और ऊपर की चौड़ाई तीन इंच और इस तरह गले में बी शेप दिया हुआ है। कट्स लगा लेंगे।
तो फ्रेंड्स, गला हम बी रखेंगे और इसमें गला गोल छपा हुआ है, लेकिन हम गोल गला नहीं बनाएंगे क्योंकि इसको हम डीप बनाएंगे। और इस तरह हमें लाइनिंग को सीधी साइड में बिछा लेना है, उसी के ऊपर हमें लाइनिंग को सेट करना है कुछ इस तरह से। जो हमारा सर्कल बना हुआ है उसका हम सेंटर लेंगे। तो इस तरह उसके बीचों बीच में हमें गले को मिलाना है कुछ इस तरह से। सबसे पहले हमें नीचे की साइड सिलाई को लगा लेना है। गले में निशान बना हुआ है, इसी के ऊपर सिलाई लगा लेंगे। तो गाइस, इसमें बीट्स लगे हुए हैं, हमें बहुत ही संभाल कर सिलाई को लगाना है। तो इस तरह हमने सिलाई को लगा लिया है। बीच वाले फैब्रिक को कट कर देना है, दो पॉइंट मार्जिन छोड़ते हुए कट्स लगा लेना है अच्छी फिनिशिंग के लिए। कट्स अच्छे से लगाना है, सिलाई बिल्कुल भी ना कटे। पल्ले को पलटकर सीधा कर लेना है, जो कि हमने कर लिया है। गले के ऊपर टॉप स्टिच लगा लेनी है, जिससे गला अच्छे से सेट हो जाए। तो फ्रेंड्स, इसमें गोल गले की छपाई है, लेकिन हमने इसको बी शेप में गले को बनाया हुआ है। और इसी तरह हमें नीचे की साइड सिलाई को लगा लेना है। एक बूट का मार्जिन रखते हुए सिलाई को लगाना है कुछ इस तरीके से। पल्ले को पलटकर उल्टी साइड में बिछा लेंगे। लाइनिंग और मेन फैब्रिक दोनों पर सिलाई लगाकर अटैच कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, अगर हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ फ्रेंड्स चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें, जिससे हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले जाए और हमारी वीडियो आप सबसे पहले देख पाएंगे। और इस तरह से जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसको हम लाइनिंग के बराबर में कट कर लेंगे। इस तरह हमने बैक वाले पल्ले को स्टिच कर लिया है। अब हमें बाजू स्टिच करनी है। तो इस तरह मेन फैब्रिक है उसमें हमें कढ़ाई को कुछ इस तरीके से बिल्कुल बराबर में मिला लेना है। तो देख सकते हो फ्रेंड्स, इस तरह से हमें बीचों बीच में निशान लगाना है। तो इस साइड हमारा फैब्रिक कम है तो इस साइड में हम जोड़ लगाकर फैब्रिक को पूरा करेंगे। उससे पहले हम फ्रंट वाले पल्ले की कटिंग कर लेंगे। तो इस तरह मेन फैब्रिक को हम बीचों बीच से डबल फोल्ड कर लेंगे। ब्लाउज को हम प्रिंसेस कट में बनाएंगे तो इस तरह लाइनिंग पर हमने प्रिंसेस कट कटिंग की हुई है और इस तरह बीच वाले पार्ट्स को मेन फैब्रिक के ऊपर कुछ इस तरीके से सेट कर लेंगे और इसी के बराबर में मेन फैब्रिक की कटिंग कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, हमारा फैब्रिक डबल फोल्ड में बिछा हुआ है, हमारे दोनों पार्ट्स एक ही बार में कट हो जाएंगे। और इस तरह हमें साइड वाले पार्ट्स को अच्छे से सेट कर लेना है और इस तरह से कटिंग कर लेंगे।
बचे हुए फैब्रिक में हम बाजू में जोड़ लगा लेंगे। तो इस तरह से हमने जोड़ लगाने के लिए फैब्रिक कट कर लिया है। सीधी साइड में बाजू को बिछाएंगे और इस तरह फैब्रिक को बाजू के ऊपर सेट कर लेंगे और एक सिलाई लगाकर फैब्रिक को अटैच कर लेंगे और इस तरह फैब्रिक को सीधा पलट देंगे। ऊपर से टॉप स्टिच लगा लेंगे। तो गाइस टॉप स्टिच अच्छे से लगाना है। जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसको हमें कट कर देना है कुछ इस तरह से। जो हमारी बाजू लाइनिंग पर कट है उसको बीच से फोल्ड करेंगे और सेंटर निकाल लेंगे। और कुछ इस तरह जो हमारी फैब्रिक में कढ़ाई है उसको बीचों बीच में रखनी है। नीचे की साइड हाफ इंच का मार्जिन छोड़ते हुए लाइनिंग को अटैच कर लेना है कुछ इस तरह से। लाइनिंग को सीधा पलट देना है। ऊपर से टॉप स्टिच लगा लेनी है कुछ इस तरह से। लाइनिंग को उल्टी साइड में पलट देना है। हैंड से अच्छे से फैब्रिक को संभाल लेना है और इस तरह एक सिलाई लगाकर लाइनिंग को मेन फैब्रिक के साथ अटैच कर लेना है। तो देख सकती हो फ्रेंड्स, हमने कितने कम कपड़े में बाजू को निकाला हुआ है जोड़ लगा के। अगर हमारे पास फैब्रिक कम होता है तो इस तरह से हम जोड़ लगाकर फैब्रिक को पूरा कर लेते हैं और बाजू को कटिंग कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स ध्यान रखना है, पहले फैब्रिक में जोड़ लगा लेना है, उसके बाद में बाजू को कटिंग करना है कुछ इस तरह से। और इस तरह जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसको हमें लाइनिंग के बराबर में कट कर लेना है। इसी तरह हमें दूसरी बाजू के लिए पहले फैब्रिक में जोड़ लगा लेना है, उसके बाद में बाजू की कटिंग कर लेना है जो कि हमने कर लिया है। अब हमें फ्रंट वाले पल्ले को स्टिच करना है। तो गाइस इस तरह हमें साइड वाले पार्ट्स को मिलाकर रख लेना है और इस पर सिलाई लगा लेना है। तो गाइस इसमें हम कप्स लगाएंगे। तो इस तरह लाइनिंग वाले पार्ट्स को लाइनिंग वाले पार्ट्स के साथ अटैच करेंगे और मेन फैब्रिक वाले पल्ले को मेन फैब्रिक पल्ले के साथ अटैच करेंगे। और इस तरह मेन फैब्रिक वाले पल्ले को लेना है, जो पीछे साइड का मार्जिन है उसको हमें ऊपर की साइड पलट देना है और इस तरह ऊपर से हमें टॉप स्टिच लगा लेनी है। हैंड से अच्छे से फैब्रिक को संभाल कर सिलाई लगाएंगे। इस तरह पल्ले को उल्टी साइड में पलट लेंगे। शोल्डर से टेप को रखेंगे। बस्ट पॉइंट का निशान 10 इंच पर लगा लेंगे। इसी तरह हमें दोनों साइड बस्ट पॉइंट पर निशान लगा लेना है और इस तरह कप्स रखेंगे। कप्स को डबल फोल्ड कर लेंगे, फिर से फोल्ड करेंगे, बीच का सेंटर निकालेंगे और इस तरह सीधा कफ रखेंगे।
कप्स को पलटकर उल्टा कर लेंगे, सुई में धागा फंसाकर और इस तरह उल्टी साइड से कप्स को टक कर लेंगे। अच्छे से नोट लगा लेना है। इसी तरह हमें दोनों कप्स को अटैच कर लेना है, जो कि हमने कर लिया है। अब हमें कप्स पर हाफ दूरी पर सिलाई को लगा लेना है कुछ इस तरह से, और इस तरह लाइनिंग के ऊपर मेन फैब्रिक को सेट कर लेना है। चारों राउंड पर सिलाई लगा लेना है, जो कि हमने लगा लिया है। गले पर निशान लगा लेना है इस तरह से। तो फ्रेंड्स, हमारे निशान लगे हुए हैं, हमें उनको डार्क कर लेना है, जिससे स्टिचिंग करते समय कोई परेशानी ना हो, अच्छे से स्टिच कर पाएँ। और इसी निशान पर सिलाई लगा लेनी है कुछ इस तरीके से। सिलाई के बाहर बीच वाले फैब्रिक को कट कर लेना है। तो देख सकते हो फ्रेंड्स, हमने कितने आसानी से गले की कटिंग को कर लिया है। इस तरह फ्रंट वाले पल्ले को सीधी साइड में बिछाना है, उसी के ऊपर बैक पल्ले को सेट करना है। शोल्डर की सिलाई को लगा लेना है कुछ इस तरह से। पल्ले को पलटकर सीधी साइड में बिछा लेंगे। पल्ले के ऊपर बाजू को सेट कर लेंगे कुछ इस तरह से। बाजू में बीचों बीच कट्स लगा लेंगे और इस तरह जो शोल्डर की सिलाई लगी हुई है उसको हम कुछ इस तरह बाजू के कट से मिला लेंगे और इस तरह हाफ इंच का मार्जिन छोड़कर बाजू को आर्मोल के साथ अटैच कर लेंगे। और इस तरह पल्ले को सीधा बिछा लेंगे, फिटिंग के निशान लगा लेंगे। तो गाइस ये हमारा चेस्ट बयालीस इंच है। इस तरह हम इक्कीस इंच पर निशान लगा लेंगे। कमर का साइज चौंतीस इंच है, तो इस तरह हम सत्रह इंच पर निशान लगा लेंगे। हैंड से शेप देंगे कुछ इस तरह से। ब्लाउज को उल्टी साइड में पलट लेना है और बॉटम की चौड़ाई का निशान लगा लेना है और इस तरह से सिलाई लगा लेनी है। तो गाइस हमारी बॉटम की चौड़ाई साढ़े पाँच इंच है, तो हम इस तरह साढ़े पाँच इंच पर सिलाई लगा लेंगे। सिलाई लगभग निचाई में डेढ़ इंच नीचे लगानी है, क्योंकि इसमें हम चैन अटैच करेंगे और एक साइड में हम पूरा नीचे तक सिलाई लगा लेंगे।
तो फ्रेंड्स, कमर की साइड अलग से पट्टी लगाकर फोल्ड करेंगे। तो इस तरह हमें डेढ़ इंच चौड़ाई में पट्टी को कट कर लेना है और इस तरह ब्लाउज को सीधी साइड में बिछा लेना है, उसी के ऊपर पट्टी को अटैच कर लेना है। एक्स्ट्रा पट्टी कट कर लेना है और इस तरह उल्टी साइड में ब्लाउज को पलट लेना है। एक बार फोल्ड करके दूसरी बार पलट कर सिलाई लगा लेना है। तो फ्रेंड्स, सिलाई को बड़ा कर लेना है क्योंकि इस पर हम हैंड से तुरपाई लगाएंगे। अब हम साइड में चैन अटैच करेंगे। तो इस तरह हमारी एक साइड में सिलाई नहीं लगी हुई है। तो इस तरह मार्जिन को हम फोल्ड कर लेंगे और बीचों बीच में निशान लगा लेंगे। इस तरह मार्जिन को उल्टी साइड में पलट लेंगे और निशान लगा लें, निशान ज़रूर लगा लें। और इस तरह उल्टी साइड में चैन रखेंगे। चैन को लगभग हाफ इंच बाहर निकाल कर अटैच करना है। चैन अटैच करते समय फ्रेंड्स ध्यान रखना है चैन के किनारे पर बिल्कुल भी सिलाई ना लगे, चैन में जो फैब्रिक होता है उसी में सिलाई लगे। ऊपर की साइड चैन को बंद कर लेना है कुछ इस तरह से, तभी बूट घूम पाएगा दूसरी साइड के लिए। और इस तरह बूट को घुमाकर दूसरी साइड चैन को फैब्रिक के साथ अटैच कर लेंगे। अब हम इसका फाइनल लुक दिखाएंगे। तो गाइस, बैक साइड का हमारा लुक देख सकते हो। तो फ्रेंड्स, अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।